Welcome back to a fresh video. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब की। रिक्रूटमेंट हो रही है केंद्रीय विश्वविद्यालय में और इस विश्वविद्यालय का नाम है विश्व भारती विश्वविद्यालय। इस विश्वविद्यालय में क्लर्क, एमटीएस, जेई, एई सहित 709 पद भरे जाने वाले हैं। आप इसके लिए अपना अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं और आप देश के किसी भी राज्य से हो, आप इसके लिए अपना अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट रहेगी 16 मई 2023। तो बात करते हैं पोस्ट वाइज वैकेंसीज की। पहली पोस्ट रहेगी लोअर डिवीजन क्लर्क की, इसके निन्यानवे पद भरे जाने वाले हैं। और अगर बात करें क्वालिफिकेशन की, इसके लिए आपके पास किसी भी स्ट्रीम में ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए और आपकी टाइपिंग स्पीड इंग्लिश लैंग्वेज में 35 वर्ड्स पर मिनट की होनी चाहिए। सेकंड पोस्ट रहेगी मल्टीटास्किंग स्टाफ या एमटीएस, इसके 405 पद भरे जाने वाले हैं और इसके लिए आप कम से कम दसवीं पास होने चाहिए। थर्ड पोस्ट रहेगी अपर डिवीजन क्लर्क की, इसके 29 पद भरे जाएंगे और इसके लिए आप किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएट और दो साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए। आपकी टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड्स पर मिनट की होनी चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट ग्रुप बी की पोस्ट है और इस पोस्ट का नाम रहेगा सेक्शन ऑफिसर, इसके चार पद भरे जाने वाले हैं। ग्रुप बी में अगली पोस्ट है असिस्टेंट या सीनियर असिस्टेंट, इसके पांच पद भरे जाने वाले हैं। इसके लिए आपके पास किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए और कम से कम तीन साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए। ग्रुप बी में एक और पोस्ट है, इसका नाम है प्रोफेशनल असिस्टेंट की, इसके छः पद भरे जाएंगे। इसके लिए आपके पास ग्रेजुएट या मास्टर डिग्री होनी चाहिए इन लाइब्रेरी या लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में दो या तीन साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए। ग्रुप सी में एक और पोस्ट है, इसका नाम है सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट, इसके पांच पद भरे जाने वाले हैं। इसके लिए भी आप पीजी या मास्टर डिग्री होल्डर होने चाहिए और आपके पास दो साल का अनुभव होना चाहिए। ग्रुप सी में एक और पोस्ट है, इसका नाम है लाइब्रेरी असिस्टेंट, इसका एक पद भरा जाएगा और आपके पास ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए in library and information science में। आपकी typing speed 30 words per minute की होनी चाहिए। आगे वैकेंसीज के बारे में बात करने से पहले बात करते हैं एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में जहां पर आप SSC CGL, SSC CPO, bank PO की तैयारियां बड़े आराम से कर सकते हैं। मैं बात करूंगा एशियन ऑनलाइन की। एशियन ऑनलाइन बहुत ही ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको SSC CGL 2023 के लिए complete study material, mock test और डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन मिलने वाले हैं। अगर बात करें SSC CGL के लिए आपको क्या-क्या मिलेगा इस कोर्स में, तो इस कोर्स में आपको मिलेगा 300 plus most important topic wise questions, 20 plus hours की detailed video solution, doubt resolutions by teachers, free trial आपको यहाँ पर मिलेगा और ये सब कुछ आपको मिलने वाला है जस्ट रुपीज़ 99। जी हाँ, 75% का ऑफ अभी चल रहा है। लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आपने वहाँ पर जाकर इसका कंप्लीट स्टडी मटेरियल बाय कर लेना है क्योंकि ऑफर लिमिटेड समय के लिए है और ये ऑफर बढ़ भी सकता है। इसके अलावा अगर आप IBPS bank PO, SBI bank PO, clerical की तैयारी भी कर रहे हैं तो आप वो भी यहाँ से उसके लिए भी स्टडी मटेरियल बाय कर सकते हैं। एसएससी के जितने भी एग्जामिनेशन होते हैं जैसे SSC CGL, S S C C P O, तो आप उन सब के लिए टेस्ट सीरीज़ यहाँ से और स्टडी मटेरियल बाय कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए 75% का ऑफ, क्योंकि स्टूडेंट हो तो आपके लिए अगर 99 रुपीज़ में सब कुछ मिल रहा है तो आप जल्दी से जल्दी इसको बाय कर लेना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पोस्ट की। नेक्स्ट पोस्ट रहेगी लाइब्रेरी अटेंडेंट की। इसके 30 पद भरे जाएंगे और इसके लिए आप कम से कम 12वीं पास होने चाहिए। लेबोरेटरी असिस्टेंट के 16 पद भरे जाएंगे, इसके लिए भी आपके पास ग्रेजुएट डिग्री और 2 साल का अनुभव होना चाहिए। लेबोरेटरी अटेंडेंट के 45 पोस्ट फिलअप होने वाली है, इसके लिए आप 12वीं पास होने चाहिए और आपकी 12वीं साइंस स्ट्रीम में होनी चाहिए। असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का एक पद भरा जाएगा, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल का एक पद भरा जाएगा। अगर हम बात करें इन दोनों ही पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन की, तो आप बीई या बीटेक डिग्री होल्डर होने चाहिए, 3 साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए। जेई सिविल के 9 पद भरे जाएंगे, जेई इलेक्ट्रिकल के एक पद भरे जाने वाले हैं। इसके लिए आप बीई या बीटेक डिग्री होल्डर होने चाहिए। पीए के 7 पद भरे जाएंगे और इसके लिए आप किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएट होने चाहिए, 3 साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए। पीएस के 8 पद भरे जाएंगे, इसके लिए भी आपके पास डिग्री होनी चाहिए और आपके पास स्टेनोग्राफी का अच्छा खासा नॉलेज और आपकी स्टेनोग्राफी में स्पीड बहुत अच्छी होनी चाहिए। स्टेनोग्राफर के 2 पद भरे जाएंगे, आप ग्रेजुएट होने चाहिए, साथ में आपकी स्टेनो में 80 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड होनी चाहिए। एसटीए मतलब कि सीनियर असिस्टेंट के 2 पद भरे जाएंगे, आप मास्टर डिग्री होल्डर होने चाहिए। टेक्निकल असिस्टेंट के 17 पद भरे जाएंगे, आप ग्रेजुएट और 3 साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए। सिक्योरिटी इंस्पेक्टर का एक पद भरा जाएगा, आप ग्रेजुएट और 3 साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए। सीनियर सिस्टम एनालिस्ट के एक पद भरा जाएगा और इसके लिए आप डिटेल में जाए, नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, वहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी मिल जाने वाली है। तो ये सारी पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है। अगर हम बात करें एज लिमिट की, तो आपकी जो एज है वो मैक्सिमम रहने वाली है ग्रुप सी के लिए 32 वर्ष, ग्रुप बी के लिए 35 वर्ष और ग्रुप ए के लिए 40 वर्ष। इसके अलावा अगर बात करें रिजर्वेशन की आपकी एज में, तो आपको वो रिलैक्सेशन भी दिया जाने वाला है। एप्लीकेशन फीस की बात करें ग्रुप सी के लिए general, OBC, economically weaker section के लिए फीस रहेगी नौ सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए दो सौ पच्चीस रुपये और फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई भी फीस नहीं रहने वाली है। ग्रुप बी में general, OBC, economically weaker section के लिए फीस रहेगी बारह सौ रुपये, इसके अलावा एस सी एस टी के लिए तीन सौ रुपये और फीमेल के लिए कोई फीस नहीं रहने वाली है। ग्रुप ई में general, OBC, economically weaker section के लिए फीस रहेगी एक हज़ार छः सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए चार सौ रुपये और फीमेल के लिए कोई फीस नहीं रहने वाली है। अगर हम बात करें यहाँ पर ग्रुप ए लेवल 14 जो पे स्केल रहेगा उस पोस्ट के लिए अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपकी जो फीस रहेगी general, OBC, economically weaker section वो रहने वाली दो हज़ार रुपये, एस सी एस टी के लिए पाँच सौ रुपये और फीमेल के लिए कोई फीस नहीं रहने वाली है। इसके लिए आपको अप्लाई करना होगा 17 अप्रैल 2023 से और क्लोजिंग डेट रहेगी 16 मई 2023। और अगर बात करें पोस्टिंग की तो आपकी पोस्टिंग होगी वेस्ट बंगाल कोलकाता में।